हाई फ्रेंग्स संगीता विश्वरूप चैनल पर आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे हेदराबादी भगरा बेंगन हेदराबादी इसका नाम है पर यह सब्जी ऑल ओवर इंडिया में बहुत ही ज़्यादा पॉप्यूलर है और हर बड़े रेस्टोरेंट के मेनू इसका बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है आज हम इस थावड़ी भगरा बेंगन की सब्जी को बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लजीज बनाएंगे तो आईए अब हम इसके इंग्रेडियंस देखते हैं इंग्रेडियंस देखने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप मुझे मेरे चैनल संकीता विश्वरूप पर अवश्य सब्सक्राइब कीजिए और मेरी रेसिपी को अधिक से अधिक से शेर कीजिए भगरा हैदराबादी भगरा वेंगन बनाने के लिए हमें चाहिए लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर जीरा पाउडर रोस्टेड जीरा पाउडर है यह गरम मसाला धनिया पाउडर यह मैंने लिया है रोस्टेड चने है यह आप इसकी जगह रोस्टेड चने की डाल आ तक दॉड़े लिया है यह पर मैंने लिया हैं तुट है को आप folia तो आप मैंने लिआ है यह मैंने बैंगन को बगार देने के लिए करीपत्ता, कलोंजी, ठोड़ा सा जीरा और ठोड़ा सा मेथी गाना लिया है, साबुत मेथी गाना है, तेल, हरा दनिया और तीन सु ग्राप बैंगन है सबसे पहले हम बैंगन बरने के लिए मसाला तयार करेंगे, इसके लिए दो चम्मच रोस्टेड मुँफली का दरदरा चूरा है, दो चम्मच रोस्टेड तिल का चूरा है, और यह ग्रेटेड नारियल है, इसकी जगह आप मैंने जैसे पहले बता यार, फ्रेश नारियल भी ले सकते हैं और अब मैंने रोस्टेट भुने हुए चने को बारिक पीस लिया है इसकी जगह आप रोस्टेट चने की दाल ले सकते हैं या भुना हुआ बेसन भी ले सकते हैं यह भी मैं इसमें मिला रहे हूं कि सबड़ों चम्मच लिया है मैंने इसमें अब मैं मिलाऊंगी हलदी पावडर होड़ा वंसफोष मनेश्भी पावड़र और लालमेश पावड़र यह भी हाफ टीश्पुन इसमें मिलाएंगे फिलला रोस्टेट जीरा पावडर यह भी हाफ टीस्पुन इस मीं लाएंगे और अब धनिया पावडर यह भी हाफ टीस्पुन इसमें मिला रहे हूं और स्वाधानु सर मिलाएंगे नमक को आप मिलाने के बाद अब अब हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा एक टेबल स्पून तेल और सबको मिक्स करेंगे मसाला अची करण मिक्स हो गया है अब हम बैंगन को काटेंगे इस तरह से बैंगन को अच्छी तरह से दोलिया है सारे बैंगन में इस तरह के रखते हूं यह मैंने साफ कर लिया है पर यह बहुत ही स्वाधिश्ट होते है अब इस बैंगन में हम मसाला भरेंगे अच्छी तरह से मसाले को अंदर स्टफ करेंगे सारे बैंगन इसी तरह भर तें मेंसाला भर लिए है और बाकी मसाला हमें ग्रेवी में डालना है अब मैंने दो टेबल स्पून तेल गरम कर लिया है बेंगर को फ्राइ करने के लिए यह मैंने लिया है वन टी चॉटा चंओält हाफ टी चुटून जीरा आफ टी चुन मैंने लिया है कलोंजी में लिया है मेथी दाना और इंचे करी पता इनकी अश्टाइन शब्सेपहले हम डालते हैं थोड़ा जीरा और पिर मेथी दाना को और कलोंजी भूँ हम डालेंगे और इस्टे भाड़ा भी दालेंगे अब इसमें हमने जो बेंगन को स्टफ करके रखा है मसाला बरके रखा है इसको रखेंगे सारे बेंगन रखेंगे और इसे हमें अब दीमी आज पर साथ-8 मिनिट के लिए हमें इसे पकाना है बीज-बीज में हमें इसे चलाते भी रहेंगे सब दूर से एक साथ की फ्राय हो जाए थोड़ा सा बीज-बीज में इसे ज्यान रखना है और इस तरह से चलाते रहना है इसको अभी मैं इसको डखके साथ-8 मिनिट के लिए दिमी आज पर पकाती हो जब तक हमारे आप बेंगन फ्राइब हो रहे हैं तब तक हम ग्रेवी के लिए मसाला तयार करते हैं यह मैंने लिया है दो प्याज बड़े टुकडों में काट कर लिया है इसको पहने हम मिक्सर जार में लेए और यह है अध् और एक छोटा टुकडा अग्रक का सबको मिक्सर जार में लेकर हम इसे पीसेंगे बारे अब हम बेंगन को एक बार देख लेते हैं थोड़े हो गए है थोड़े और अभी मुना बाकी है बेंगन हमारे अच्छे तरह इसको पकाना है अभी मैं बेंगन को इस्टाइड शिफ कर देते हूं और इधर हम ग्रेवी के लिए पैन गरम करेंगे यह मैंने डेट से दो टेबल स्पून तेल गरम किया है ग्रेवी के लिए अब हम इसमें यह प्याज अध्रक लसंद और मिर्ची की यह ग्रेवी इसमें डालते हैं इसको पीस्ते वक्त आपको जरूरत लगे त अब हम यहां केल में ग्रेवी को अच्छे तरह में बूलना है इससी रोसमें निकल जाए तब तक यह सबजी मैंने पहली बार उटी के एक रेस्टोनेंट में खाई थी मुझे शुरू से नहीं नहीं रेसिपीज बनाने का बहुत चौक है तो मैंने तुरंत ही वहां के इसको दो-तिन बार ट्राइ किया इस सब्जी को मैंने संडे को मैं सब्जी बनाती हूं और कोई मेहमान आए तो दो-तिन सब्जी में यह सब्जी तो मेरी एक जरूर रहती है बहुत ही अच्छा एक हैदराबादी इसमें अलग ही टेस्ट है आपको भी जरूर पसंद आएग यह मैंने अच्छी तरब मसाला लसंद प्याज का भून लिया है तेल भी चुटने लगा है अब इसमें सारे सुखे मसाले डालेंगे हम वन पोट टी स्पून हल्दी पाउडर और लाल मिच पाउडर दो टी स्पून मैं डाल रहे हूं आप आपके स्वादा अनुसार इसे डाल सकते हैं कम ज्यादा कर सकते हैं और जीरा हाफ टी स्पून दनिया पाउडर हाफ टी स्पून गरम मसाला हाफ टी स्पून सबको मिक्स करते हैं अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ग्रेवी बनाने के लिए कंसिस्टेंसी सेट करने के लिए आप आपके सबसे पानी डाल सकते हैं थोड़ा सा पानी और मिक्स कर रहे हूं मैं इसमें अब हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प थोड़ा सा गेस को दिमा करते हैं और एक टेबल स्पून इमली का पल्प इसमें मिक्स करते हैं इसका एक बहुत अच्छा अलग फ्लेवर आता है साउथ इंडियन फ्लेवर हैदराबादी सब्जी में ये बहुत जरूरी है इसके ज़ेके वैसे आप निम्बू का रस भी यूज़ कर सकते हैं जब आप स्टफिंग भरते हैं उस समय आप उसमें निम्बू का रस मिला सकते हैं अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे श्वादानू साथ थोड़ा पानी और मैं कंसिस्टेंसे सेट करने के लिए इसमें मिला रही हूं और फिर अब हम इसको ढखकर तीन से चार मिनिट टक के लिए ग्रेवी को अच्छी तरह पकाएंगे धिम्याज कर देते हैं और ढखकर इसे पकाएंगे में ग्रेवी को इस बैंग्ण में मिक्स कर रही हूं इसको अब हम ढखकर एक मिनित के लिए उवर पकाएंगे एक मिनिट बार हमारी सबजी एकदम रेड़ी है पककर अब मैं इसमें थोड़ी से हरी धनिया पत्ती मिक्स करती हूँ और आभ हम इसकी प्लेटिंग करेंगे यह हमारी डिलेशेस हेदराबादी भग्रा बेंगन तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप मुझे मेरे चैनल संगीता वेश्वरूपर आवश्य सब्सक्राइब कीजिए